Hello my dear friends, आज हम पढ़ my worksheet number 67 science की है हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस. आखिर ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हैं। सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में क्या होता है, एक नया ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होता है, रिप्रोड्यूस होता है किसकी मदद से? दो पेरेंट्स होते हैं, जब उनके गैमेट सेल्स यानी कि गैमेट या सेक्स सेल्स जब फ्यूज होते हैं तो वो मिलकर एक नए ऑर्गेनिज्म को जन्म देते हैं। और उस गैमेट में half number of chromosomes present होते हैं, यानी कि half number of chromosome present होते हैं मदर के और half number of chromosome present होते हैं फादर के। और दोनों मिलकर क्या करते हैं, दोनों क्रोमोसोम मिलकर एक बेबी में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इंपॉर्टेंट क्यों है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डाइवर्सिटी को प्रमोट करता है, क्योंकि ऑफस्प्रिंग में हमेशा क्या होता है, उसमें नए नए डाइवर्सिटी यानी कि नए नए उसमें चेंजेस आते हैं और ये न्यू स्पीसीज के ओरिजिन में भी बहुत ज़्यादा अच्छा हेल्प करता है और साथ ही साथ ये वेरिएशन को लीड करता है जो कि इवोल्यूशन के लिए बहुत ही ज़रूरी है। फ्लावरिंग जो प्लांट होते हैं उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ते हैं। देखिए दो तरह के होते हैं, एक होता है यूनिसेक्सुअल और एक होता है सेक्सुअल, बाइसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल वो फ्लावर होता है जिसके पास सिर्फ या तो स्टेमन होगा या तो कार्पल होगा। स्टेमन और कार्पल क्या होता है, स्टेमन जो होता है वो हमारा, अ, मेल पार्ट होता है और जो, अ, कार्पल होता है वो फीमेल पार्ट होता है। यानी या तो मेल होगा या तो फीमेल होगा, और दोनों होगा तो हम उसे बाइसेक्सुअल कहेंगे और जब सिंगल होगा तो हम उसे यूनिसेक्सुअल कहेंगे। यूनिसेक्सुअल का एग्जाम्पल है पपाया, वाटरमेलन और बाइसेक्सुअल का हिबिस्कस और mustard. The reproductive part of angiosperm क्या होता है, फ्लावर यानी कि जो फूल होता है उसके अंदर सारे लोकेट करते हैं। देखिए स्टेमन जो होता है हमारा मेल वाला पार्ट होता है और जो आ, मेल वाला पार्ट पहले हम देखते देखिए ये वाला है, ऊपर वाले को हम एंथर कहते हैं और उसके अंदर क्या होता है, पॉलन ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं। ओके, और जो फीमेल वाला पार्ट है, फीमेल वाला पार्ट कौन सा है हमारा, ये वाला पार्ट है मिडल वाला। नीचे वाले पार्ट को हम ओवरी कहते हैं और जो मिडल वाली ये जो है लाइन्स जो आ रही है वो स्टाइल कहते हैं और ऊपर वाले को स्टिग्मा कहते हैं। स्टिग्मा जो होता है थोड़ा सा स्टिकी होता है ताकि उसके ऊपर पॉलन ग्रेन्स आके चिपक सके। स्टेमन क्या है हमारा, पॉलन ग्रेन प्रोड्यूस करता है और कार्पल जो होता है वो फीमेल के पार्ट है। इसमें तीन पार्ट होते हैं, नीचे वाले को ओवरी कहते हैं, बीच वाले को स्टाइल कहते हैं और ऊपर वाले को स्टिग्मा कहते हैं जो कि स्टिकी होता है। ओवरी के अंदर ओव्यूल्स होते हैं और ओव्यूल्स के अंदर एग सेल्स होते हैं। देखिए ये हमारा क्या है, ये हमारा ऊपर वाला स्टिग्मा है और ये नीचे स्टाइल है। और फिर देखिए यहाँ नीचे में क्या है हमारा, ये एग सेल है, ठीक है। इसमें अंदर क्या नीचे में क्या होता है, सिनर्जिड होते हैं, बीच में इन्हें एग सेल कहा जाता है और फिर पोलर न्यूक्लियर एंटीपोडल। ये आप इलेवंथ में अच्छे से समझेंगे। अभी बस आपको ये जानना है कि जब पोलन ग्रेन्स जब आते हैं तब इसमें एक ट्यूब का फॉर्मेशन होता है और ट्यूब जो होती है नीचे जाके सिनर्जिड के साथ जाके डिफ्यूजन हो जाता है उन सभी मेल जर्म सेल्स का। मेल जर्म सेल्स किसे कहते हैं? उसे पोलन ग्रेन को मेल जर्म सेल्स कहते हैं, जो कि फीमेल गैमेट के साथ जाके फ्यूजन होता है और इस फ्यूजन क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन कहते हैं, जिसके अंदर जो जायगोट को बनाएगा और जायगोट क्या कर सकता है और एक नए प्लांट को प्रोड्यूस करने के उसके अंदर क्या है, क्वालिटी है, क्वांटिटी है और क्वालिटी भी है। आगे देखते हैं पॉलन ग्रेन के ट्रांसफर को क्या कहते हैं, पॉलिनेशन कहते हैं। पॉलन ग्रेन यानी कि स्टेमन से स्टिग्मा के ऊपर पॉलन ग्रेन का ट्रांसफर क्या कहलाता है, पॉलिनेशन कहलाता है। दो तरह का पॉलिनेशन होता है, एक सेल्फ पॉलिनेशन होता है, क्रॉस पॉलिनेशन होता है। सेल्फ पॉलिनेशन में क्या होता है, एक ही फ्लावर के एंथर से स्टिग्मा पे जब पॉलन ग्रेन जाता है तब उसे क्या कहते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। और जब एक फ्लावर के एंथर से दूसरे फ्लावर पे जाके वो उसके स्टिग्मा पे अगर वो अटैच होता है तो हम उसे क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं। जो क्रॉस पॉलिनेशन होता है वो ट्रांसफर होता है कुछ एजेंट्स के द्वारा, जैसे विंड, वाटर या एनिमल। जब पॉलन ग्रेन जब लैंड कर जाता है स्टिग्मा के ऊपर तब वो क्या करता है, फीमेल जर्म सेल तक जाता है जो ओवरी में प्रेजेंट होते हैं। और ओवरी में जाने के बाद क्या होगा, वहाँ पे पहले ट्यूब डेवलप होगी। जो ट्यूब होगी वो डेवलप होने के साथ कहाँ जाएगी, वो सीधा ओवरी के पास जाती है। और ओवरी में क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया कि ओवरी में आपका सिनर्जिड होता है। सिनर्जिड जो होता है वहाँ पर आपका मेल जर्म सेल जाके वहाँ पे फ्यूज हो जाएगा और फ्यूज होने के बाद वो आपका सीड का जर्मिनेशन करेगा। ओव्यूल डेवलप होता है, ओव्यूल जो है सिनर्जिड को कहते हैं, और वो कन्वर्ट हो जाता है सीड के अंदर। और जो ओवरी होती है, यानी कि जो हमारी ऊपर में जो ओवरी है, ये टोटल जो हमारा पूरा एरिया, ये हमारा पूरा ओवरी है, वो कन्वर्ट होगा आपके फ्रूट के अंदर। जिस इस टाइम पे, इस दौरान क्या होगा, जितने पेटल्स, सेपल्स, स्टेमन्स हो गए वो सब गिर जाएँगे, यानी कि सब फॉल ऑफ हो जाएँगे। जो सीड बनेगा उसके अंदर क्या है, फ्यूचर प्लांट अंदर उसके अंदर बैठा हुआ है और उसका जो एम्ब्रियो है वो धीरे धीरे जब उसे सुटेबल कंडीशन मिलेगी, अप्रोप्रिएट कंडीशन मिलेगी, तब वो उसके अंदर सीडलिंग जो है उसमें निकलेगा और इस प्रोसेस को हम जर्मिनेशन कहते हैं। यानी कि किसी सीड में से नए प्लांट का निकलना जर्मिनेशन कहलाता है। चलिए अब हम इसके क्वेश्चन आंसर पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, how sexual reproduction create variation. Sexual reproduction में वेरिएशन कैसे आता है? तो in sexual reproduction fusion of two different gamete और individual it leads to the variation. क्योंकि जो टू डिफरेंट गैमेट्स का होता है डिफ्यूजन, इसलिए वो वेरिएशन को लीड करता है। Why is sexual reproduction important? Sexual reproduction important क्यों है? Sexual reproduction promote diversity of characters, it play important role in the origin of new species, it leads to the variation.
थर्ड क्वेश्चन है give example unisexual and bisexual flowers. आपको एग्जाम्पल बताना है यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल का है, तो आपका है यूनिसेक्सुअल का पपाया और वाटरमेलन, बाइसेक्सुअल का हैबिकस और मस्टर्ड। फोर्थ है differentiate between self and the cross pollination. Self pollination और क्रॉस पॉलिनेशन क्या होता है, तो आपका आंसर देखिए सेल्फ पॉलिनेशन में transfer of pollen grains in the same flower during the pollination and cross pollination क्या होता है, transfer of pollen grain into different flower during the pollination. Fifth question देखिए आपका, what is germination and how seed and fruits are formed. Germination क्या होता है, तो आपका है development of seedling through the seed in appropriate condition is called germination. During diffusion, diffusion होता है ovule develop, uh, tough coat and mature into seed and ovary develop rapidly and convert into fruit. Okay friends, यहाँ पे हमारा, अ, वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.